हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई PL/SQL tutorial video में। इस Video में हम डिस्कस करने वाले हैं parameter modes in procedure, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे in out in out parameters के बारे में। सो Video में आखिरी तक बने रहे और बढ़ते हैं आगे इस Video में और चलते हैं एसक्यूएल डेवलपर की तरफ और सीधे डिस्कस करते हैं इनके examples. सो, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम आ चुके हैं अपने एसक्यूएल डेवलपर की तरफ और यहाँ पे हमने क्रिएट किया एक procedure, जिस procedure का काम है कि दो पैरामीटर्स में से कौन सा पैरामीटर की कौन सा पैरामीटर आपका लेस देन है और उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे। ठीक है, सो क्रिएट और रिप्लेस procedure, procedure का name find min, then x in number, ये आपका क्या है इनपुट पैरामीटर, इसको आप क्या लिखते हो इनपुट पैरामीटर। ठीक है, अगर आप इस पैरामीटर को डिफाइन नहीं करते हो, इनपुट पैरामीटर को डिफाइन नहीं करते हो, तो इसका मतलब होता है आप उस, उस procedure में इनपुट पैरामीटर आप सेंड करो, आप इसके बिना भी आप procedure क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, सो इस केस में आपका क्या होता है, procedure Oracle जो इंजन है वो आइडेंटिफाई करता है कि जो आप procedure, जो आप पैरामीटर भेजने वाले हो वो आपका क्या है इनपुट पैरामीटर है। ठीक है, सो हम इस सो ये हमारा जो procedure है ये बेसिकली क्या कर रहा है, ये आइडेंटिफाई कर रहा है आपके दोनों पैरामीटर से कौन सी वैल्यू आपकी स्मॉल और कौन सी बड़ी है। ठीक है, सो आप यहाँ पे देख सकते हो create and replace procedure find mix x number, एक पैरामीटर हो गया, वाई नंबर जो भी आपका डेटा टाइप है। Then इस बिगिन के अंदर हमने केस चेक करवाया सिंपल, हम if x is greater than y then value print हो जाएगी, एल्स में वाई प्रिंट हो जाएगा, देन एंड इफ। ठीक है, इसको हम कर लेते हैं क्रिएट। क्रिएट हमारा procedure क्रिएट हो चुका है फाइंड मिन। ठीक है, अब इसको हम कर लेते हैं एग्जीक्यूट। तो procedure को आप सिंपली इस तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हो, बिगिन, बिगिन के अंदर procedure, देन आपके पैरामीटर्स वैल्यू, ठीक है, देन एंड। अब इसको आप यहाँ पे जैसे ही प्रोग्राम को चलाते हो तो आपको क्या प्रिंट हुआ 10। दैट मीन्स जो आपके जो procedure है, जो आपने दो पैरामीटर भेजे उसमें से कौन से वैल्यू आपकी पैरामीटर वैल्यू आपकी स्मॉल है। ठीक है, वो हो गया आइडेंटिफाई। ठीक है, अगर जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको बताया कि आप बिना इनके भी procedure क्रिएट कर सकते हो और आप इनके साथ भी procedure क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं इसको क्रिएट करता हूँ, ये मेरा procedure क्रिएट हो गया। देन अगर मैं इस procedure को कॉल करता हूँ तो सेम इसी तरीके से कॉल होगा। ठीक है, इन फ्यूचर अगर आपसे कोई पूछता है कि क्या मैं इन इनपुट कीवर्ड के साथ मैं अपना procedure क्रिएट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ, तो आप बता सकते हो किस केस में आप विदाउट इनपुट और इनपुट क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, सो आई होप आपको इनपुट parameter mode के बारे में पता चला होगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे और डिस्कस करते हैं सेकंड एग्जांपल।
सेकंड एग्जाम्पल में हम सीखेंगे कि किस तरीके से आप इनपुट पैरामीटर और आउट पैरामीटर का यूज कर सकते हो एक procedure में, ठीक है। बेसिकली हम यहाँ पे सीखने वाले हैं आउट पैरामीटर, ठीक है। इन पैरामीटर तो आपने सीख लिया, अब हम सीखने वाले हैं आउट पैरामीटर, ठीक है। पहले एग्जाम्पल में हमने क्या किया था, हम कर रहे थे वैल्यू को प्रिंट, ठीक है। अब हम वैल्यू को प्रिंट नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, उस वैल्यू को जो भी जो भी वैल्यू छोटी होगी वो क्या करेगा, वो हमें वो वैल्यू हमारी आउट पैरामीटर में स्टोर हो जाएगी, ठीक है। सो आइए देखते हैं किस तरीके से आप आउट पैरामीटर यूज कर सकते हो procedure के अंदर। सो ये काफ़ी क्वेश्चन आता है इंटरव्यू के अंदर कि क्या हम procedure के अंदर आउट पैरामीटर यूज कर सकते हैं, तो आपको बोलना है यस आउट पैरामीटर यूज कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका इंटरव्यू में एक क्वेश्चन पूछा जाता है procedure से रिलेटेड, क्या हम procedure से वैल्यू रिटर्न कर सकते हैं। सो आपको बोलना है यस, हम procedure से वैल्यू को रिटर्न कर सकते हैं with the help of out parameter, ठीक है। सो ये कुछ इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि काफी कंफ्यूज किया जाता है बेसिकली, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने क्रिएट किया है क्रिएट और रिप्लेस procedure, सेम procedure है हमारा, ठीक है। फाइंड मिन अंडरस्कोर टू, ठीक है, ये हमारा क्या था फाइंड मिन, और ये हमारा क्या है अंडरस्कोर टू, जिसके अंदर हम दो पैरामीटर वैल्यू भेजेंगे और हम जो थर्ड पैरामीटर है, जो हमारा आउट पैरामीटर है, उसके अंदर वो वैल्यू स्टोर करेंगे जो भी हमारी दोनों पैरामीटर में जो भी वैल्यू हमारी स्मॉल होगी, ठीक है। देन इज और देन हमारी जो कंडीशन है जो हम चेक कर रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। अब इस procedure को मैं क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। procedure हमारा क्रिएट हो चुका है, अब हमें करना है इसको एग्जीक्यूट। सो जब भी आप आउट पैरामीटर यूज करते हो, ठीक है, procedure में आप जब भी आउट पैरामीटर यूज करते हो तो उस केस में क्या होता है, आप जब भी उस प्रोस जिस भी procedure में आउट पैरामीटर होता है तो उसको कॉल करने के लिए आपको एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, वी आउट नम, एक मैंने नंबर टाइप का एक वेरिएबल डिफाइन किया है। बिगिन, बिगिन के अंदर मैंने क्या किया, procedure का नाम, अब कॉल हमने पैरामीटर भेजना है, इन पैरामीटर, तो हमारे दो इनपुट पैरामीटर है टेन और ट्वेंटी, ठीक है। देन थर्ड हमारा क्या है आउट पैरामीटर, ये आउट पैरामीटर बेसिकली क्या है, ये आउट पैरामीटर हमारी ये वैल्यू स्टोर कर रहे हैं, एक्स और वाई को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। सो ये जो भी वैल्यू यहाँ ये procedure रिटर्न करेगा वो हमारा इस आउट पैरामीटर के अंदर स्टोर होगी, ठीक है। और उसको आपको यहाँ पे करना है प्रिंट, या आप इस आउट पैरामीटर के बेस पे और भी कुछ लॉजिक आप अपने procedure के अंदर ऐड कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे हम चला के देख लेते हैं इस एनोनिमस ब्लॉक को, रन किया और हमारा आउटपुट क्या है टेन, ठीक है। अगर मैं इसको कर देता हूँ ट्वेंटी, टेन, ठीक है। सो यहाँ पे क्या हमारा आउटपुट आएगा टेन, ठीक है। सो इस तरीके से आप आउट पैरामीटर यूज कर सकते हो procedure में, ठीक है। सो आपको आउट पैरामीटर समझ में आएगा, ठीक है। और दूसरा एक और डिफरेंस होता है इन और आउट में। इनपुट पैरामीटर जो होता है आपका एट इट इज चलता है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपने इन पैरामीटर लिया सेम वही चल रहा है, ठीक है। आउट पैरामीटर को आप वैल्यू उसकी चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं ताकि आपको और हेल्प हो in out और इन आउट समझने में, ठीक है। सो यहाँ पे हम ले रहे हैं इन आउट पैरामीटर, ठीक है। सो ये बेसिकली क्या है, हमारा एक एक्स्ट्रा पैरामीटर। बहुत से केसेस में होता है आपको एक्स्ट्रा पैरामीटर नहीं चाहिए होता, आप एक ही पैरामीटर से आप दोनों काम करवा सकते हो। एज अ पैरामीटर वो आपका इनपुट भी होता है, वो आउट, और वो एज अ आउट पैरामीटर भी होता है, उसी को हम बोलते हैं इन आउट पैरामीटर, ठीक है। सो क्रिएट और रिप्लेस स्क्वायर नम, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम जो भी हम वैल्यू निकाल रहे हैं उसका हम स्क्वायर निकाल रहे हैं, ठीक है। सो हमने एक इन आउट पैरामीटर, मतलब ये हमारा एक इनपुट पैरामीटर भी है और ये हमारा क्या आउट पैरामीटर है। हम इसके थ्रू वैल्यू भेजेंगे और इसी के थ्रू हम वैल्यू को गेट भी करेंगे procedure के थ्रू, ठीक है। Is then begin x assignment operator x into x, ठीक है। ये हमने procedure बना लिया, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आप जब भी आउट पैरामीटर यूज करते हो तो आपको एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा इन इनपुट पैरामीटर है, तो इसलिए आपको पहले इसकी वैल्यू डिफाइन करनी पड़ेगी, आप डायरेक्टली इसको नहीं चला सकते हो, ठीक है। सो इनपुट पैरामीटर, अगर मैं इस इनपुट पैरामीटर को नहीं देता हूँ सो आपकी वैल्यू नहीं मिलेगी, ठीक है। procedure रन हुआ बट आपको कोई वैल्यू नहीं मिली, क्यों? क्योंकि आपने इन पैरामीटर के अंदर कोई वैल्यू असाइन नहीं की है, ठीक है। सो इसके अंदर हम एक वैल्यू असाइन कर देते हैं। अब ये हमारा क्या है, ये हमारा इनपुट वेरिएबल है, ठीक है, और आउटपुट वेरिएबल है, ये आप समझ सकते हो इस तरीके से। अगर मैं इस procedure को, इस procedure को अगर मैं कॉल करता हूँ तो आप यहाँ पे आउटपुट देख सकते हो इसका, ठीक है, हंड्रेड। अब इसने क्या किया, इसने टेन को एज ए इनपुट लिया, टेन इंटू टेन किया, ठीक है, और देन इस टेन इंटू टेन करके इस जो आपका जो ये इन तो हो गया आपका ये, ठीक है, और देन आपका आउट पैरामीटर, ठीक है। सो इसकी हेल्प से हमने इस तरीके से इस procedure को हमने किया है एग्जीक्यूट, ठीक है। सो आई होप आपको in out in out parameter समझ में आएगा। अब हम चलते हैं थोड़ा और लॉजिकल procedure की तरफ, जैसा कि हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज करते हैं procedure को, ठीक है। सो आइए बढ़ते हैं आगे। सो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमने एक procedure क्रिएट किया है एम्प्लॉय इंक्रीमेंट, ठीक है। सो जैसा कि हर ईयरली ज़्यादातर कंपनियों में इंक्रीमेंट मिलता है, ठीक है। सो हम क्या कर सकते हैं, सिंपल एक पैरामीटर को पास करके, ठीक है, सिंपल पैरामीटर को पास करके हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एम्प्लॉय की हम सैलरी को इंक्रीमेंट कर सकते हैं। जस्ट सपोज हमने यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, एक हमने एम्प्लॉय इंक्रीमेंट procedure बनाया जिसके अंदर हमने दो पैरामीटर पास किए, P underscore employee number, input parameter number data type, ठीक है, कि हम कौन से एम्प्लॉय का इंक्रीमेंट करना चाहते हैं, then P underscore percent input number data type, और कितने परसेंट का हम डेटा, कितने परसेंट का हम हाइक देना चाहते हैं, कितने परसेंट का हम इंक्रीमेंट देना चाहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो we underscore count एक हमने नंबर वेरिएबल बना लिया, ठीक है, बिगिन और देन एंड, इसके अंदर हम आ गए हैं, ठीक है। ये हमारी कंडीशन है जो कि इस प्रोग्राम के अंदर एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। सबसे पहले हम ये चेक करते हैं P underscore is not null. अगर हमें किसी एम्प्लॉय की इंक्रीमेंट करना है तो उसका एम्प्लॉय नंबर हमारे पास होना चाहिए। अगर उसका एम्प्लॉय नंबर नहीं है सो कैसे हम इसको एम्प्लॉय को हम इंक्रीमेंट दे सकते हैं। तो सबसे पहले हमने कंडीशन चेक करी, अगर P underscore enum is not null, ठीक है, अगर नॉट नल नहीं होता है तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे सिलेक्ट काउंट, हम काउंट कर रहे हैं, ठीक है, इनटू वी काउंट, जो हमने वेरिएबल डिफाइन किया था उसके अंदर हमने काउंट की वैल्यू ली, from employee where employee ID equal to जो भी हम पैरामीटर से वैल्यू दे रहे हैं। अगर ये नॉट नल नहीं होगा तो ये क्या करेगा, ये इस टेबल से जो आपका एम्प्लॉय टेबल है उससे वैल्यू को फैच करेगा। अगर उसमें रिकॉर्ड एग्जिस्ट है, जो भी हम एम्प्लॉय नंबर पास कर रहे हैं, तो उसका काउंट हमारा स्टोर कर देगा, ठीक है। अगर नहीं होता है तो वो आपको एक मैसेज शो करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अगर काउंट जीरो है तो हम क्या मैसेज कर रहे हैं, D B M S underscore output dot put line please enter a correct employee number, ठीक है। अगर एम्प्लॉय नंबर गलत होगा, आपका जो एम्प्लॉय नंबर आप भेज रहे हो procedure के अंदर वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, सो आप कैसे उसका इंक्रीमेंट कर सकते हो, ठीक है, जो एम्प्लॉय एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता, ठीक है। तो उस केस में हम यूजर को क्या मैसेज दे रहे हैं, please enter a correct employee number, ठीक है। देन एल्स इफ की हमने कंडीशन यूज करी we count equal to one, अगर हमारा काउंट वन होता है देन हम क्या करेंगे, हम करेंगे अपडेट स्टेटमेंट। अपडेट किस में करेंगे हम, टेबल में। Update employees table set salary, salary में हमने किया salary plus salary into percentage, जो भी हमने परसेंटेज पास किया है divide by hundred, where employee ID equal to P num, जो भी हमारा एम्प्लॉय है उस पर सैलरी हमने इस तरीके से टोटल सैलरी ले ली और सैलरी पर परसेंटेज निकाल के उसको सैलरी पे सेट कर दिया, ठीक है। अगर काउंट एल्स, अगर जीरो और वन के अलावा कुछ भी काउंट होता है, अगर इस एम्प्लॉय पे अगर हमारा डुप्लीकेट रिकॉर्ड आता है तो क्या आ जाएगा हमारा मैसेज, फाउंड डुप्लीकेट एंट्री, मतलब एक ही एम्प्लॉय की डुप्लीकेट एंट्री है, ठीक है। सो ये हमने यहाँ पे केस हैंडल कर रखे हैं। लास्ट हमारा क्या होता है, अगर ये तो हो गया हमारा अगर P num is not null, अगर पी नम इज नल होता है तो क्या होगा, प्लीज एंटर है एम्प्लॉय नंबर, ठीक है। ये हमने पूरा procedure के अंदर हमने लॉजिक बिल्ड किया है जहां पर हम स्टेटमेंट को डीएमएल ऑपरेशन यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। सो ये हो गया हमारा procedure. अब हमने इस procedure को किया रन, ये हमारा हो गया procedure क्रिएट एम्प्लॉय इंक्रीमेंट, ठीक है, ठीक है। अब इस procedure को किस तरीके से आप कॉल सक-, कर सकते हो, सिंपल तरीका है, बिगिन एंड, ठीक है, एम्प्लॉय जो भी procedure का नाम है उसको आपको लिखना है, देन आपको पैरामीटर पास करना है। सो पैरामीटर में बेसिकली क्या है, हमारा हंड्रेड जो हमारा एम्प्लॉय नंबर है और देन टेन परसेंट हम इंक्रीमेंट देना चाहते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं टेबल में हमारा क्या रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, ताकि आपको अपडेट होने के बाद वैल्यू ये मिल सके, ठीक है। Select star from employees, so यहाँ पे हम देख लेते हैं हंड्रेड हमारा कोई वैल्यू है, हंड्रेड पे स्टीवन है, ठीक है, स्टीवन की सैलरी है टू नाइन जीरो फोर जीरो, ठीक है। अब हम इस procedure को कर देते हैं रन, ये हमारा procedure हो चुका है एग्जीक्यूट। अब हम दोबारा इस टेबल को टेबल से क्वेरी करते हैं। क्वेरी करने पे आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्टीवन की सैलरी थी वो अब कितनी हो गई, थ्री वन नाइन डबल फोर, ठीक है। सो ये हमने टेन परसेंट का इंक्रीमेंट देने, देने दिया है, ठीक है, उसके हिसाब से हमारी ये वैल्यू हो गई, ठीक है। सो इस तरीके से आप procedure क्रिएट कर सकते हो, उसके अंदर इनपुट पैरामीटर और आउट पैरामीटर यूज कर सकते हो, ठीक है। अब हम इसी एग्जाम्पल को एक बार और यूज कर लेते हैं, ताकि जिसमें हम क्या करेंगे, हम इनपुट जो हमारा एम्प्लॉय नंबर और परसेंट है वो भेजेंगे और जो भी हमारी सैलरी अपडेट हुआ है वो भी हमें जानकारी चाहिए, हमें क्वेरी नहीं करना है, ठीक है, वो हम देख सकें कि कितनी वैल्यू अपडेट हुई है, ठीक है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेम procedure बनाएंगे, ठीक है। ये हमने procedure बनाया और इसके अंदर हम एक आउट पैरामीटर ले लेंगे, P total salary out parameter, ठीक है। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, सेम हमारी कंडीशन है, ठीक है। अब हमने क्या किया, अपडेट करने के बाद हमने फैच किया select salary into P total salary, update होने के बाद फ्रॉम एम्प्लॉय टेबल वेयर जो भी हमने एम्प्लॉय पास किया, सेम हो गया, ठीक है। सिंपल एक कंडीशन हमने की, ये जो हमारा आउट पैरामीटर है उसके अंदर हमने वैल्यू स्टोर कर दिया, ठीक है। अब इनटू करने के लिए हमें कोई नया वेरिएबल नहीं क्रिएट करना, हमने इनटू किसमें किया, आउट वेरिएबल में, ठीक है। अब आपको ये procedure हमने कर लिया क्रिएट। procedure क्रिएट करने के बाद अब यहाँ पे देख सकते हो आप आउटपुट। अब मैंने अगर यहाँ पे पास किया एम्प्लॉय नंबर हंड्रेड और टेन परसेंट का आउट, तो हमारा क्या सैलरी बनती है, ठीक है। इसको हम रन करेंगे तो हमारी जो सैलरी बनती है three five one three eight point four, ठीक है, पैंतीस हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये पॉइंट फोर, ठीक है। सो इस तरीके से आप in out in out parameter का यूज़ कर सकते हो procedure में। आई होप आपको तीनों मोड आपको समझ में आया। अगर आपको ये Video समझ में आई हो, आपको अगर इस Video से कुछ सीखने को मिलता है तो आप Video को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अपने फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय।